हुआ हेलो गाइज वेल्कम बैक टो यॉर चैनल एंड माइनेम इस सिद्धार चौधरी और आज हम कवर करने वाले हैं मोशन का जो सेकंड पार्ट है आधा चैप्टर बच गया था पिछले वीडियो में वहम इस वीडियो में कवर करेंगे तो सबसे पहले तो हम टॉपिक देख लेते हैं जो जो आज हमें कवर करना है तो तीन टॉपिक मेंली इसमें हैं पहला है ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन अफ मोशन, 2nd is equations长 औ Umwelt is uniform circular motion और टाइम रहता है तो लास्ट में हमें quick revision भी गरेंगे ठीक है तो हमारा जो next topic है वो है ग और जो दूसरा ग्राफ होता है वह होता है अपका व्लासिटी टाइम ग्राफ ठीक है यह दो ग्राफ हम स्टडी करेंगे और हम समझेंगे कि इन ग्राफ से हमें क्या-क्या चीजे जो है पता चलती है अब इन दोनों एक्सिस पे हम कोई दो quantities रख देते हैं कोई भी दो physical units जो कि time हो सकती है, distance हो सकती है, velocity, acceleration, कुछ भी यह जितनी भी हमने quantities motion से related अभी तक पड़ी हैं इन में से किसी को भी हम इन दोनों एक्सिस पे plot कर सकते हैं लेकिन generally जो दो सबसे important graph हैं वो है distance time graph और velocity time graph तो distance time graph में हम क्या करते हैं, एक axis पे हम distance को plot करते हैं, generally y axis पे और time को हम x axis पे plot करते हैं, ठीक है, अब देखो हम जड़ा यह graph को हम थोड़ा study करते हैं और हम जानते हैं, इससे हमें क्या क्या पता चलता है, ठीक है, तो let us study this graph, इसमें यह distance हमने kilometer में ली हुई है unit, ठीक है, जैसे हम zero से उपर जा रहे हैं, यहां तक पहुंचते ही 10 kilometer हो गया, यहां तक 20, यहां तक 30, यहां तक 40, ठीक है, ऐसे यहां पर x axis में हम चलेंगे, तो यह time है, जिसको हमने minutes में लिया हुआ है, यहां पर, यहां पर 0 to 20 minute, यहां पर 20 to 40, 40 to 60 minutes, यह time शो कर रहा है, ठीक है, अब आपने समझ लो एक journey start की, O points से, तो O points पे starting में आपका time भी 0 है, और आपने अभी तक distance भी कोई travel नहीं की है, तो यह point आपका यहां पर plot हो गया, ठीक से, तो क्या होगा, चलने का मतलब है, कि आप कुछ distance travel कर रहे हो, और कुछ time भी साथ के साथ पास हो रहा है, ठीक है, तो मान लिया हमने 20 minute के बाद चेक किया, हम कहां तक पहुँचे, 20 minute के बाद, हम यहां पर पहुँच गए, इस point पे, और इस point पे, जो है, distance लगबग इतनी कवर ओची की थी, फिर हम ऐसे ही चलते रहे, ऐसे ही चलते रहे, फिर 40 minute के बाद हमने देखा, हम कहां पे पहुच गए, हम यहां पे लगबग 30 km से थोड़ा पहले, लगबग 28 या 27 km का distance हमने cover कर लिया, 40 minute के अंदर, तो यह जो यह simple एक straight line जो जा रही है, अगर हम इसकी study कर करते हैं, तो हमें पता चलता रहता है, हमने कितने time interval में कितना distance जो है, वो cover कर लिया है, यह straight line आपको यह बताएगी, और अगर distance time graph में यह line straight है, तो इसका मतलब है कि आप uniform velocity से travel कर रहे हो, अब ऐसा मैंने क्यों का गए uniform velocity से travel कर रहे हो, देखो velocity का जो formula होता था, हमने time ठीक है, तो अगर यह line straight है, तो इसका मतलब जैसे जैसे जितना time बढ़ रहा है, उतना ही उसी के according distance भी बढ़ रहा है, तो जैसे जैसे distance बढ़ रहा है, वैसे वैसे time बढ़ रहा है, तो आपका जो velocity जो term है, वो constant रहेगी हमेशा, तो इस graph से आप velocity measure कर सकते हैं, हमेशा distance औ time का अगर आपको graph दिया हुआ है, तो वहाँ से आप velocity measure कर सकते हैं, क्योंकि velocity का formula होता है, distance upon time, अब समझ लो, अगर मैंने बोला कि मेरे को velocity चाहिए B point पे, ठीक है, B point पे मेरे को velocity चाहिए, तो मेरे को क्या करना हो, मेरे को देखना होगा, कि B point पे distance कितना cover हुआ है, और time कित इतना है, तो हम दोनों axis पे चलते है, B point से अगर मैं Y axis की side चलू तो लगबग 40 km का distance cover हुआ है, और यहीं से अगर मैं X axis पे चलू तो हमें time लगए 60 minute का, तो यानि B point पे जब हम हैं, तो उसकी velocity लगबग कितनी है, 40 km per hour, 60 minute है न, मतलब कि एक घंटे में 40 km हम चले हैं, तो उ point भी 40 km per hour, और क्योंकि यह velocity constant है, क्योंकि straight line है, तो हर point पे जो velocity है, वो लगबग उतनी आएगी, अभी जब हम कहीं 30 पे निकालेंगे, तो 30 पे जो distance है, वो 20 के करीब होगा, जब हम 30 पे यह 30, 20 और 40 के बीच में 30 होगा, इसको हमने लिया, और इसको जब हम इधर measure करेंगे, तो यह जो है, आपके 20 पे जाके लगेगा, क्योंकि आपकी straight line है, तो velocity आपकी constant है, अगर यहाँ पे 40 km per hour आ रही है, तो यहाँ पे भी 40 आएगी, यहाँ पे देखो आप distance 20, time है, 0.5 hour, तो 20 upon 0.5, यह भी आपका 40 km per hour speed आएगी, तो आप किसी भी point पे इस line पे आप graphs को देखते हैं, तो यह तो था आपका distance और time का graph, ठीक है, आप आके आप इदर एक बार इस पेरा को आप read करेंगे, तो यहाँ पे वही सब दिया हुआ है, कि velocity कैसे calculate करते हैं इस graph से, और इस graph से हमें क्या-क्या देखने को पता चलता है, अब आगे चलते हैं, अब देखो, यह same graph है, distance time graph, लेकिन यहाँ पे जो है, straight line नहीं है, यहाँ पे curve दिया हुआ है, तो curve देखते ही हम समझ जाएंगे, कि यहाँ पे जो velocity है, वो constant नहीं है, जैसे पिछले graph में, हर point 40 km per hour की velocity थी, यहाँ पे असा नहीं होगा, क्योंकि यह straight नहीं है, अब यहाँ पे शुरू का जो आप इतना portion अगर आप देखो ध्यान से, यहाँ से यहाँ तक का जो portion है, 0, 2, 2 या 4 तक का है जो portion अगर हम इस portion को देखें, तो यहाँ पे आपका time तो काफी तेजी से बढ़ रहा है, लेकिन आपकी distance उतना तेजी से नहीं बढ़ी है, इतने लंबे time interval में, तो यहाँ प time है, वो उतना तेजी से नहीं बढ़ रहा है, time तो उतनी speed से चल रहा है, ठीक है, लेकिन distance जादा तेजी से cover हो रही है, यानि कि आपकी velocity जो है, वो जादा तेजी से बढ़ती जा रही है, तो velocity बढ़ रही है, इसमें time के साथ साथ, तो इसका मतलब इसमे acceleration हो रहा है, पिछ तो देखो, थर्ड जो सबसे important चीज इस graph से में पता चलती है, वो हमें देखना है, ये जो line है, इसका slope कितना है, क्योंकि हम जानते है math से, कि slope का formula क्या होता है, y axis divided by x axis, ठीक है, dy by dx, तो अगर यहाँ पे हम देखें, y axis पे है distance और x axis पे है time, तो distance upon time आपका क्या हो जाएगा average speed, तो यानि कि जो slope है वो show कर रहा है आपकी average speed, तो यानि कि जितना ज़्यादा आपकी speed होगी, उतना ज़्यादा आपका slope होगा, तो उपर वाली line में speed ज़्यादा है, नीचे वाली में उससे कम है, और सबसे नीचे वाली में सबसे कम speed है, ठीक है, तो यह आपका distance time graph complete हो जाता है अब जो तीन पॉइंट्स यहां से हमें याद रखने हैं मेजर वो हैं सबसे पहला तो के यह ग्राफ यूज होता है स्पीड मेजर करने के लिए दूसरा के स्पीड इस लोप आफ लाइन ग्रेटर दा स्लोप लार्जर दा स्पीड ठीक है और तीसरा के अगर यह ग्राफ की तरफ सेकंड आपका इंपोर्टेंट ग्राफ है वेलवा कि टाइम घ्राफ है अब सेम कान्सेप्ट है इसमें आपको जो दो यूनिट लेनी है वो है वेलासिटी और टाइम हम सेम एक्स एक्सेस पर टाइम को ही रखते हैं जिससे कन्फ्यूजन नहीं होगा 40 km पर आवर यह सेम टू सेम वही ग्राफ शो हो रहा है यहां पर लेकिन उस ग्राफ को जो है हमने डिस्टेंस के जगा वेलासिटी ले लिया है अब इसमें क्या है वेलासिटी पहले पॉइंट से लेके टाइम के साथ साथ इसमें बढ़ता जा रहा है पहले पहला एक घंटा फिर दूसरा घंटा तीसरा गंटा चौथा गंटा लगातार चार गंटे तक वेलासिटी लगातार 40 km पर आवर इसमें यही शो हो रहा था और वही यह सेम ग्राफ है ठीक है लेकिन अभी डिस्टेंस की जगा पर वेलासिट ही आ गया है तो वेलासिटी टाइम ग्राफ में अगर एक स्ट्रेट लाइन बनती है ठीक है जो कि पैरलल हो एक्स एकसिस के तो इसका मतलब है के वेलासिटी constant है velocity change नहीं हो रही उतनी ही बनी हो यह time के साथ ठीक है अब इसी graph में अगर velocity कुछ ऐसे straight line बनती तो इसका मतलब है velocity time के साथ साथ बढ़ती जा रही है इसका मतलब है कि acceleration हो रहा है velocity time के साथ बढ़ती जा रही है ठीक है और अगर ऐसे straight line एक नीचे की तरफ होती तो इसका मतलब velocity time के साथ साथ कम होती जा रही है जिसका मतलब है d acceleration हो रहा है ठीक है ना लेकिन यहां पर तो straight है तो यानि कि velocity constant है यहां पर acceleration 0 है इस वाले case में चलिए अब जो velocity और time graph है देखो distance time graph से हमें क्या पता चला था velocity पता चली थी दोनों को divide करके इसी तरह से velocity time graph से हमें क्या पता चलेगा acceleration पता चलेगा ठीक है चलिए अभी देखते है acceleration का वैसे formula या देन आपको acceleration क्या होता था change in velocity upon per unit time तो किसी भी दो point के बीच में अगर आप से पूछा जाए acceleration कितना हुआ है समझे लो ये दो point ले लिए मैंने A और B ये point A है ये point B है और मैं आप से पूछ रहा हूँ कि A और B के बीच में acceleration कितना हुआ है तो आपको simply क्या करना है A point पर velocity कितनी है वो देखना है B point पर velocity कितनी है वो देखना है दोनों का difference लेना है और दोनों के बीच में जो time है उससे divide कर देना है ठीक है तो velocity at point है कितना है 40 velocity at point भी कितना है वो भी 40 तो 40-40 0 तो 0 divided by this time 0 तो acceleration यहां पर कितना हो गया 0 वो हमें graph सीधा देख के पता चल रहा है कि acceleration यहां 0 होना था क्योंकि velocity जो है वो constant है एक horizontal line है सीधी तो यहां से हमें एक चीज़ क्लियर हो जाती है कि velocity time graph में अगर slope positive है तो यानि कि acceleration हो रहा है अगर constant line है जैसे कि yellow line इसमें दिख रही है तो यानि कि constant velocity अगर horizontal है लाइन और अगर slope negative है जैसे blue line में आपको दिख रहा है तो इसका मतलब किए d acceleration हो रहा है ठीक है अब देखो जो तीसरी चीज़ हमें इस graph से पता चलती है वो है distance traveled तो आप जानते हो कि distance का formula क्या होता है distance होता है velocity into time ठीक है तो देखो जितने भी 2D graphs आपको देखने को मिलेंगे आगे भी कभी आप देखोगे तो अगर x-axis और y-axis को multiply करके कोई quantity आती है तो उसको आप graph से measure कर सकते हो और उसे measure करने का तरीका होता है कि जो भी graph में multiply करके आती है ठीक है जैसे इस case में distance है distance है velocity into time तो अगर हम velocity into time करते हैं तो यहां पे जैसे इस वाल एक्जांपल में एक rectangle बन रहा है इसका जो भी area आएगा वो distance के equal होगा ठीक है ठीक है जैसे इस example से हम समझते हैं यहां पे अगर हमें यहां पे distance travel पता करना है point A और point B के बीच में अगर हमें पता करना है कि point A से point B के बीच में कितना distance travel किया है ठीक है तो हम A से B तक जितना भी area जितना भी area इस graph में यह जो blue shaded में जो area दिख रहा है न यह A point से B point के बीच का area इस area को हम calculate करेंगे इस time से लेके इस time तक और यह area जितना भी आएगा वो होगी distance travel between point A and B ठीक है अब area to calculate करना बिल्कुल easy है आपको point A और point B आपको पता होगा कहां पे दिया हुआ है तो यहां से आपको एक coordinate मिल जाएंगे point A और point B के और speed का आपको पहले से coordinate पता है 40 है तो यह rectangle का area आपको निकालना होगा जिसकी यह वाली जो length है वो आपको 40 दी हुई है यह वाली length आपको 40 मालूम है पहले से ही और यह वाली length आपको A और B के coordinate जो है वो दी होंगे question में कहीं पर भी तो वो आपको पता चल जाएगा दोनों को multiply करेंगे area आजाएगा और यही area जो होगा वो आपका distance होगा ठीक है ना तो अभी इस पहरा को जब आप read करेंगे एक बार खुछ से तो आप समझ जाएंगे यहाँ पर कुछ नहीं किया है distance calculate किया है वही area निकाला हुआ है AC into CD करके T2 minus T1 यह T2 और T1 आपको question में दिया रहेगा कभी भी ऐसा calculate करने के लिए आएगा तो velocity time graph से जो तीन बाते हमें याद रखनी है वो क्या क्या है सबसे पहले तो हमें देखना है कि यह जो line है motion की वो कैसी है अगर वो horizontal line है तो इसका मतलब velocity constant है velocity में कोई change नहीं हो रहा है acceleration zero है ठीक है अगर यह जो line है यह इस तरह से है straight line ही है लेकिन ऐसे बढ़ती हुई जा रही है तो इसका मतलब velocity आपकी time के साथ बढ़ रही है constantly बढ़ रही है तो यानि कि uniform acceleration हो रहा है और यही line अगर आपकी इस तरह से time के साथ जो है कम होते जा रही है इस graph में तो यानि कि आपकी de-acceleration हो रहा है velocity time के साथ साथ कम होती जा रही है तो पहला point तो आपको यह line देखते ही समझ जाना है motion की कि आपका motion कैसा है ठीक है velocity constant है या acceleration है या de-acceleration है अब दूसरा point आता है इस graph से आप acceleration का पता लगा सकते हो ठीक है acceleration कैसे होता है सीधा velocity divide by time ठीक है change in velocity change in velocity divide by time ठीक है महां से आप acceleration निकाल सकते हो अगर आपको distance निकालना है तो distance होता है velocity multiply by time ठीक है वह आपका यह shaded area से निकल जाएगा ठीक है अगर समझ लीजिए यहां पर यह straight line नहीं होती और velocity आपको इस तरह से दी होती है इस तरह से velocity होती तब भी distance निकालने का जो है सेमी तरीका होता आपको point A देखना था point A फिर यहां पर कहीं पर आता यह कहीं आपका point A होता और इसी line पर यहां पर कहीं आपका जाके point B आता और फिर इनके बीच में जो यह area बनता मतलब कि यहां से लेकर के यहां तक का जो यह area आपका बनता यह पूरा area इस पूरे area को आप calculate करते वो आपका distance आ जाता हो ठीक है distance निकालने का सेमी तरीका है आपको सिर्फ area under the curve of velocity वो आपको निकालना है ठीक है तो यह आपके दोनों graph हो गए यह देखे नीचे velocity में उसने बाद में यह दूसरा graph भी दिया है जिसमें acceleration हो रहा है ठीक है यहां पर velocity time के साथ साथ बढ़ती जा रही है और यहां पर देखो उसने यह area दिखाए दुबारा निकालके A और B के बीच में अभी यह जो total area होगा यह triangle प्लस यह square यह आपका total distance होगा A से B के बीच का ठीक है अब यह वाला जो figure है इस वाले figure में देखो velocity time के साथ साथ कम हो रही है तो यहां पर d acceleration हो रहा है और इसके बाद यह जो यह वाला figure है यह complex motion है जिसमें आपकी velocity पहले तो बढ़ रही है फिर घट रही है फिर बढ़ रही है फिर घट रही है तो यानि कि पहले acceleration हो रहा है फिर de acceleration फिर acceleration फिर de acceleration तो यह जो आपका normal जब आप कोई गाड़ी चलाते है ना normal general condition में तो इस type का graph बनता है क्योंकि तब आपका brakes भी यूज होते है accelerator भी यूज होता है कभी आप accelerate कर रहे हो तो velocity बढ़ रही है यहाँ पर brake लगाए तो velocity कम हो गई फिर accelerate किया बढ़ गई फिर कम हो गई तो तब इस तरह का graph बनता है ठीक है तो यह हो गया आपका ग्राफ्स का फंड़ा पूरा तो देखे अभी जो हमारा next topic है वो है equations of motion तो NCRT में जब आप देखेंगे यह equations of motion को जो है graphical method से यहाँ पे solve किया हुआ तीनों को derivation निकाला हुआ तीनों को तो सबसे पहले तो हम देख लेते हैं नाम होता है इनका पहली equation होती है V is equals to U plus A T वाली इसको बोलते है equation for velocity time relation दूसरी होती है आपकी S is equals to U T plus half A T square इसको बोलते है equation of position time relation और तीसरी equation है आपकी 2S equals to V square minus U square इसको हम बोलते हैं equation for position velocity relation तो यह derivation थोड़ा देखने से तो देखिए इस slide में यह 3 equations हमें दिख रही है तो पहले तो एक बार इनको देख लो ज़रा आराम से ठीक है क्योंकि सारे question आगे इस chapter के इन 3 equations ही solve होना है और सबसे main बात जो हमें याद रखनी है यह equation के वल तब आप follow कर सकते है जब आपकी acceleration जो है वो यूनिफॉर्म है अगर acceleration यूनिफॉर्म नहीं है तो यह equation काम नहीं करेंगी क्योंकि इसमें constant value acceleration के हम लेते हैं तीनों equation में देखो A, A, A यह A denote करता है acceleration को यानि constant value acceleration की कुछ तब यह तीनों equation apply कर सकते हैं ठीक है तो सबसे पहले तो हम यह इनके initials के बारे में जान लेते हैं कि यह क्या-क्या denote करते हैं ठीक है तो S तो हम जानते हैं S को हम displacement के लिए use करते हैं यह होती है हमारी initial velocity V final velocity और A acceleration और T time यह 5 units ही हैं जो इन तीनों equations में use होनी है S U V A और T ठीक है और इसी वज़ा से इन equations को हम यह suvet equations भी बोलते हैं क्योंकि यह 5 quantities में use होती है S U V A और T ठीक है और हमें यह भी ध्यान देना है कि S U V और A यह 4 quantities जो हैं vector quantities हैं मतलब कि इनका magnitude के साथ direction भी होता है ठीक है displacement भी direction शो करता है U और V velocity है उनकी भी एक particular direction होती है और acceleration भी किसी particular direction में होती है तो चलिए अब इन तीनों equations का derivation हम देख लेते हैं एक बार तो सबसे पहली equation है हमारी velocity time relation ठीक है तो नाम से ही पता है velocity time relation है तो velocity time graph को इसमें use किया हुआ है तो इस graph को हम पहले ही पढ़ चुके हैं velocity time graph को यहाँ पे point A पे इसकी initial velocity शो हो रही है जिसको हम U से denote करता है point B पे इसकी final velocity शो हो रही है जिसको हम V से denote करता है और O से C तक जो यह time interval है इसको हम T से denote कर रहे है ठीक है अब देखते हैं इसमें क्या किया है तो इसमें simply कुछ नहीं किया हुआ है लेकिन उन्हें acceleration को लिया हुआ है acceleration का formula हमको मालूम है acceleration क्या होता है change in time upon time taken ठीक है अब change in velocity upon time taken तो change in velocity कितना है velocity में जो change हुआ है वो कितना है पहले U था बाद में V होगे तो change in velocity है V minus U अब V minus U इस graph से हम देख सकते हैं जो distance है BD BD हम देखते हैं इस graph में कहां पर है ये जो distance है BD ये BD है V minus U के equal ठीक है change in velocity और time taken कितना है time taken तो simply T है 0 से लेके T तक T तो इन दोनों को जब हम divide करते हैं हमें acceleration मिलती है acceleration का formula है change in velocity upon time taken तो यहां से हमें acceleration मिलगी BD upon T और BD को हम इससे equal लिख सकते हैं A T के और BD क्या है BD है V minus U तो इससे हमें मिल जाएगा V equals to U plus A T ठीक है इसी चीज़ को simple आप slide से देख सकते हैं इस slide में हमने simple acceleration का formula लिखा है acceleration equals to change in velocity V minus U upon T तो इसी को आप solve करेंगे तो आजाएगा V is equals to U plus A T This is your first equation अब देखिए second जो हमारी equation है S is equals to U T plus half A T square इसको हम पहले slide से समझ लेते हैं और उसके बाद फिर हम अपनी NCRT में देखते हैं कैसे किया हुआ है वो same ही किया हुआ उदर भी तो हम जानते हैं कि अगर हमें displacement निकालनी है इस equation में mainly हमें displacement का formula चाहिए तो displacement हम कैसे निकालता है displacement आता है area under velocity time graph ठीक है तो हम velocity time graph देख लेते हैं यह जो हमने draw किया हुआ है पहले नीश है velocity U, final V और time interval है T तो यहाँ पर अगर हम total area देखें इस line के नीचे तो वो कितना होता है वो दो area को मिला के बनता है एक नीचे वाला rectangle और एक उपर वाला triangle ठीक है अब नीचे वाले rectangle का area कितना है नीचे वाले rectangle का area है U into T ठीक है वो इसकी पहले term आ गई और यह जो triangle है इसका area कितना है यह triangle का area कितना होता है half into base into length तो half into base है इसका कितना T और length है इसकी कितनी length है इसकी V minus U ठीक है और V minus U को हम क्या लिख सकते है AT ठीक है तो ये area of this triangle कितना हो जाएगा half into 80 square वही यहां पे slide में दिखाया गया है ठीक है तो अभी यहां से आप clearly ये equation समझ गये है कैसे आएए simple area calculate किया है अब इसी चीज़ को हम NCRT में एक बार देख लेते हैं ठीक है अब NCRT में देखो यहां पे भी as equals to area of O A B C which is a trapezium ये same to same वही figure है A O C B ये trapezium है इसमें नीचे ये rectangle है A O C D और उपर एक triangle है A B D सबसे पहले नीचे ये rectangle का area निकाला है जो कि simple आपका है A O into O C ठीक है ये देखो नीचे है A O into O C और इसमें add किया है triangle का area जो कि है half into A D into B D ठीक है ये देखो half into A D into B D अब O A और O C की value रग दिया है U or T और A D और B D की value रग दिया है T और A T तो यहां से आपकी equation आजाएगी S is equals to U T plus half A T square ठीक है अब देखो यहां पर third equation देख लेते हैं लास्ट equation है ये है position velocity relation अब इसमें भी simple वही किया हुआ है S निकाला है इसमें area of trapezium देखो पिशली बार जो हमने area निकाला था area है distance के equal ठीक है तो पिशली बार जो हमने distance निकाली थी वो थी rectangle प्लस triangle का area एड़ किया था इस बार हम दूसरी तरीके से निकाल रहे है area of trapezium trapezium का area निकालने का formula होता है हमारा addition of parallel sides into perpendicular side ठीक है तो यहां पर हम इस equation में अगर देखें OA plus BC into OC upon 2 ठीक है यह आपका area हो जाएगा area of trapezium का जिसमें OA plus BC यह दोनों आपकी parallel lines है ठीक है into यह perpendicular side है आपकी OC और divide by 2 यह area of trapezium हो जाएगा तो इसमें यह हम रख देते हैं value अब value रखने के बाद OA हम जानते हैं U है BC की value V है और OC simple T है इन सब को हम put कर देते हैं तो यह equation आप किया जाएगी अब इसके बाद इस equation में आपको T की value put करनी है T की value हमें put करनी है first equation से T की value क्या होती थी V is equals to U plus 80 था महां से T की value आजाएगी V minus U upon A अब इस value को T की equation में put करेंगे और solve करेंगे तो S की यह value आजाएगी ठीक है इसी को हम solve करेंगे तो आजाएगा 2As equals to V square minus U square अब यह तो हमें graph से हमने निकाला है area के method से इसी को simply अगर हम देखें इस slide से अगर हम समझें तो जो आपका पहला equation होती है V equals to U plus 80 अगर आप इसका whole square कर देते हैं ठीक है इसका whole square करेंगे तो आपको क्या मिलेगा V square equals to U plus 80 का whole square उसे open करेंगे तो आजाएगा U square plus 2U80 plus A square T square अब इसको अगर आप solve करेंगे तो आपको सीधा मिल जाएगी आपकी equation V square equals to U square plus 2S जो कि आपकी third equation है ठीक है ओके तो हमारा final topic अभी chapter का चुका है यह uniform circular motion ठीक है अब देखो circular motion तो जैसे कि हमें पता ही है circular motion क्या होता है कोई भी object अगर किसी एक center के around revolve कर रहा है या rotation कर रहा है तो हम circular motion बोलते हैं जैसे कि आपका fan है आपने fan on किया fan गोल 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 भूम रहा है तो वो भी circular motion है ठीक है जैसे कि आपका अर्थ है वो sun के goal goal revolution करता है तो वो भी एक circular motion है ठीक है अब uniform से हम पहले ही मिल चुके हैं uniform का मतलब जहां पर आपकी speed जो है वो constant वनी हुई है change नहीं हो रही है ठीक है uniform का simple मतलब होता है जिसमें change नहीं हो रहा हो ठीक है जो एक जैसा बना हुआ है तो uniform circular motion हो गया कि अगर आप एक constant speed से एक center के around गोल गोल गोम रहा है तो वो एक uniform circular motion हो गया ठीक है अब इसमें जो सबसे खास बात है uniform circular motion में वो यह है कि इसमें speed तो constant वनी रहती है लेकिन velocity जो हर point पे change होती रहती है ठीक है यह आप जानते हो कि speed और velocity में difference क्या था speed केवल magnitude है ठीक है और जब हम बोलते है speed को direction के साथ लेने के लिए तो उसको हम velocity बोलते है विलासिटी में direction भी होती है magnitude के साथ ठीक है और circle में हर point पे आपकी direction जो है वो change होती रहेगी क्योंकि वो एक straight line तो है नहीं कि आप एक ही direction के along move कर रहे है circle में हर point पे आपकी direction change होती है तो इसलिए महाँ पे velocity आपकी change होती रहेगी अब जैसे यह एक example यहाँ पर दिया है आपको समझाने के लिए के actual में circular motion में हो क्या राए velocity के साथ देखो सबसे पहले एक rectangular track यहाँ पर दिया है इसमें हम चलो तो ए से चलना अगर शुरू करें ए से बी पर बी से सी पर सी से डी डी से ए तो यहाँ पर ए से बी तक जब हम आए velocity की direction सीधा नीचे की तरफ ती साथ डिरेक्शन में फिर बी से सी में फिर लेफ्ट relative to velocity चार वार चेंज हुई है अब इसी तरह से hexagonal track में अगर हम देखें कि तो इसमें velocity हमारे शा वार डिरेक्शन चेंज हो रहे हो घी यह तो वेलासित हमारी चैपार चेंज हो रही है इसी तरह से Octagonal में 8 बार change हो रही है तो इसी तरह से अगर हम sides बढ़ाते चले जाएंगे इस track की तो velocity हर point पे change होनी शुरू हो जाएगी तो final में हमने इसको एक circular track में change कर जाएगी तो circular track में क्या है हर point पे आपके velocity change हो रही है क्योंकि यहां पे side तो कोई है नी ठीक है हमें याद रखने वाली चीज़ है uniform circular motion में ठीक है अब हम velocity को measure कैसे करते है velocity measure करने का हमारा simple वही तरीका है displacement upon time ठीक है अगर हम एक rotation की बात करें तो एक rotation में जो distance हमने cover किया है वो कितना होगा तो हम जानते है circle का जो perimeter होता है उसका formula होता है 2 pi r तो जो distance होगा एक पूरा circle का rotation में वो होता है 2 pi r और velocity होगी distance upon time तो यह हो जाएगा 2 pi r upon t तो यह simply magnitude आजाएगा velocity का 2 pi r upon t और direction जब भी हमें निकालनी होगी velocity की तो हम जिस भी point पे खड़े हुए है महां से हम circle पे tangent draw कर देंगे तो हमें velocity मिल जाएगी देखो एक example है अगर आपको direction देखनी है क्या होती है uniform circular motion में यह एक activity इसने दी हुई है इसमें हमें क्या करना है हमें एक stone लेना है और धागे से उसको बांध लेना है ठीक है और उसको गोल गोल rotate करना है अपने हाथ में पगड़के और जिस भी point पे आपको direction देखनी है velocity की उसी point पे आप क्या गरो अपने हाथ से उस धागे को छोड़ दो तो फिर आप देखो कि वो जो stone है वो circle direction में नहीं जाएगा वो जैसे ही आप बाहर छोड़ोगे वो tangential direction में बाहर की तरफ भागेगा ठीक है तो इससे आपको पता चल जाएगा कि जो velocity की direction होती है circular motion में वो हमेशा tangent to circle होती है ठीक है तो ये आपका uniform circular motion था इसमें जादा कुछ और दिया नहीं है थोड़ा बहुत ये overview आपको इसका मिल जाएगा इदर से आपको सिर्फ velocity का magnitude वो 2 pi r by t होता है और direction होती है tangent की direction ठीक है इतना आपको याद रखना है speed constant रहती है लेकिन velocity change होती रहती है अब ऐसा करते हैं हमारा chapter जैसे finish हो चुगा है हम एक बार फटा फट एक quick revision कर लेते है ये summary पढ़ लेते हैं हम इसी से NCRT से जिससे हमें पूरा एक बार remind हो जाएगा क्या क्या हमने इस chapter पढ़ा है इसमें first video और second video दोनों गवर हो जाएगी तो सबसे पहला point है motion is a change of position it can be described in terms of the distance mood or the displacement तो इस motion की simply definition यहाँ पर सबसे पहले हमने पढ़ी थी कि अगर change in position हो रही है time के respect में तो यानि की motion हो रहा है second is the motion of an object could be uniform non-uniform depending on whether its velocity is constant or changing उसके बाद जो दूसरा topic हमने पढ़ा था वो पढ़ा था uniform non-uniform motion अगर velocity change हो रही है तो यानि की non-uniform motion है नहीं हो रही है constant बनी हो रही है तो यानि की uniform motion है फिर तीसरा point है the speed of an object is the distance covered per unit time and velocity is displacement per unit time speed और velocity का difference है speed जो है distance का relative है velocity displacement का relative है ठीक है the acceleration of an object is the change in velocity per unit time उसके बाद हमने acceleration पढ़ा था acceleration की definition क्या थी change in velocity per unit time उसके बाद आता है uniform and non-uniform motion of an object can be shown through graph उसके बाद हमने आज पहला topic जो पढ़ाया वो हमने graph studies किये और graph में हमने देखा कि किस तरह से अगर straight line है तो uniform हो रहा है अगर curve बन रहा है तो non-uniform हो रहा है तो हमने दो तरह के graph पढ़े दोनों में हमने समझा कि कैसे कैसे graph बन दें ठीक है उसके बाद the motion of an object moving at uniform acceleration can be described with the help of three equations फिर उसके बाद हमने equations of motion देखी अगर uniform acceleration का case है तो हम ये तीन equations यूज़ कर सकते हैं इसके बाद क्या है if an object moves in a circular path with uniform speed its motion is called uniform circular motion ये अभी अभी हमने देखा uniform circular motion इसमें speed जो है uniform रहती है लेकिन velocity आप पी change होती रहती है क्योंकि direction change हो रही है तो ठीक है students आज का वीडियो भी यहीं पे खतम करते है काफी लंबा हो गया ये वीडियो भी अभी मैं उम्मीद करता हूँ आपको सब समझ में आया होगा अगर कभी भी कोई doubt आता है कहीं पर भी या किसी question क्योंकि हमने question अभी तक कोई किया नहीं है कोई question में doubt आता है तो आप मेरे को जरूर बता हूँ बहुत thank you और अगर कोई भी suggestions आपके होते हैं इस वीडियो को better करने के लिए तो बिल्कुल बताईए नीचे comment कीजिए तो thank you बाई बाई